Hello everyone, welcome to all of you friends. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे जितने भी candidate का grade point में अंक होता है, टेंथ, ट्वेल्थ, डिप्लोमा, बीटेक, किसी भी डिग्री हासिल करते हैं, वहाँ पे यदि आपका grade point में अंक है, यानी कि यहाँ पे देख पा रहे हैं कि grade point six point two five यहाँ पे दिया गया है, जो कि यहाँ पे इक्विवेलेंट percentage में यहाँ पे देख पा रहे हैं कि percentage में है। तो आप जहाँ भी फॉर्म को अप्लाई करते हैं वहाँ आपका percentage में कहीं कहीं मार्क्स को खोजा जाता है, आपका कितना percentage है, तो percentage में कैसे कैलकुलेट करेंगे हाँ उसके रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहले आपका यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे फार्मूला दिया गया है, percentage divide by ten plus zero point seven five is equal to grade point. तो आपका यहाँ पे grade point में यदि आपका मार्क्स है तो आपको कैसे percentage में कैलकुलेट करना है। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि grade point है तो grade point को इधर माइनस कर दीजिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और यहाँ पे आ, देख पा रहे हैं कि टेन जो है यहाँ पे डिवाइड है, आप लोग इसको जो है कि टेन से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दे और ये दोनों को यहाँ पे हटा देना है, यानी कि percentage equal to grade point minus zero point seven five और इंटू में यहाँ पे टेन है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि grade point कितना है, एट पॉइंट सेवन फाइव। तो आपको यहाँ पे percentage equal to grade point कितना है, एट पॉइंट सेवन फाइव माइनस कितना करना है आपका, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और इसका जो है कि माइनस करके आपको मल्टीप्लाई टेन से करना है। आ, उसके बाद आप देख पाओगे कि यहाँ पे एट पॉइंट सेवन फाइव माइनस करोगे जीरो पॉइंट सेवन फाइव तो आपका आ जाएगा एट पॉइंट जीरो जीरो। और यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करेंगे टेन से तो यहाँ कितना आ जाएगा, एट पॉइंट डबल जीरो है, तो एट के बाद यहाँ पे जीरो आ जाएगा, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, इतना कि यानी कि percentage में यहाँ पे देख पा रहे हैं कि पी, तो पी इज इक्वल टू कितना आ गया अस्सी। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि grade point में कितना था, एट पॉइंट सेवन फाइव था, और यहाँ पे निकल के आ गया एट्टी परसेंट। यानी कि इस तरह से आपका जो भी यहाँ पे grade point में यदि अंक है, मार्क्स है, तो अपने जो है कि grade point के जगह पर अपना grade point रखें, उसके बाद माइनस करना है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, उसके बाद माइनस करने के बाद इसको मल्टीप्लाई करना है टेन से, और आपका जो है कि यहाँ पे percentage निकल के आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से आपका grade point से percentage में आप कैलकुलेट कर सकते हैं, सिंपली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वीडियो यहाँ पे अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। काफ़ी ऐसे एग्जाम होते हैं जहाँ पे percentage में मार्क्स को वहाँ पे लिखना होता है, तो आप लोग अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम होते हैं जहाँ पे grade point में यहाँ पे मार्क्स होता है। तो आपका percentage में कैसे कैलकुलेट होगा हम लोग इस वीडियो में देखें। फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।